गाइस आपका स्वागत है मेरे नए वीडियो में। तो सबसे पहले बात करते हैं Mohun Bagan Super Giants के बारे में। सो Mohun Bagan Super Giants ने डील कंप्लीट कर लिया Jamie Maclaren का। अब Jamie Maclaren जो कि सेंटर फॉरवर्ड पोजीशन के प्लेयर है, थर्टी इयर्स एज, इनका इनका साइनिंग कंप्लीट हो चुका है। ऑफिशियल अनाउंसमेंट और कुछ बेसिक पेपर वर्क्स होना अभी भी बाकी है। और लाइक यार इस साल का one of the biggest signing ये हो सकता है ऑलरेडी शायद, क्योंकि इस साल क्या होने वाला है ट्रांसफर विंडो में किसी को कोई आइडिया नहीं है, जीरो आइडिया है यार, कुछ भी हो सकता है। लाइक इस साल ऑलरेडी इतना कुछ प्लान में है और कितने सारे बड़े बड़े प्लेयर्स का कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो रहा है, सो बहुत कुछ हो सकता है। लेकिन Jamie Maclaren अभी के लिए तो एक नेक्स्ट लेवल साइनिंग, क्योंकि यार आप देख लो 14.4 CR मार्केट वैल्यू इनका। लाइक हम लोग बोल रहे थे जेसन कमिंग्स और इतने बड़े player, Jamie Maclaren Jason Cummings का दो गुना ज़्यादा बेटर बड़े प्लेयर है। और लाइक यार खतरनाक डील, लाइक अनएक्सपेक्टेड खतरनाक डील, तीस साल एज इनका, और मोहन बगान ने इनका साइनिंग कंप्लीट कर लिया है। मुंबई ने भी इंटरेस्ट दिखाया था, ईस्ट बंगाल ने भी थोड़ा थोड़ा इंटरेस्ट दिखाया था, लेकिन वो बस इंटरेस्ट इंटरेस्ट तक ही चला गया और मोहन बगान ने यहाँ पे डील कंप्लीट कर लिया। इस साल का अगर हम लोग Jamie Maclaren का परफॉर्मेंस देख ले, सत्ताईस मैचेस में दस गोल दो असिस्ट, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रहा है। और मेलबर्न सिटी ने इनके लिए like you know one point two C R का ट्रांसफ़र फी भी दिया था, लेकिन मोहन बगान को वो सब देने का कोई ज़रूरत पड़ा नहीं क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट इनका ख़त्म हो रहा है। और इन्होंने स्कॉटिश लीग में भी खेला है, जर्मनी में भी खेला है और ऑस्ट्रेलिया में तो खेला ही है। सो यार आप कॉम्बिनेशन देख लो, पेत्रातोस, जेसन कमिंग्स और Jamie Maclaren, deadly deadly combination है। इससे ज़्यादा खतरनाक कुछ एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता ISL में। सो एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा साइनिंग है मोहन बगान के लिए। और like you know already Mohun Bagan ने चीज़ों को ऑलरेडी एक्साइटिंग बना दिया है। सी इस बार ऑलरेडी उन्होंने शील्ड जीता है, तो नेक्स्ट ईयर के लिए एफसी कप के लिए भी वो लोग टारगेट कर रहे हैं, तो बनता भी है। और इस साल वैसे FC cup Brisbane like you know जीता है, सेंट्रल कोस्ट ने जीता है बेसिकली, जिन्होंने हराया था उड़ीसा को, उन, उसी टीम ने जीता है। सो लाइक you know उनका टीम बहुत सॉलिड था उस टाइम पे, बता रहा था कि टीम बहुत खतरनाक है उनका। सो आज जो भी हो, बड़ा Jamie Maclaren मोहन बगान में आने वाले हैं और इनका परफॉर्मेंस कैसा रहता है ये काफ़ी ज़्यादा देखने लायक चीज़ होगा। नेक्स्ट में बात कर लेते हैं Mumbai City FC के बारे में। तो Mumbai City FC ने Adrian Luna के लिए एक अच्छा खासा ट्रांसफर फी का ऑफर किया केरला को। अब Adrian Luna मोस्ट प्रोबेबली नहीं आने वाले, क्योंकि क्योंकि उन्होंने खुद भी बोला कि वो केरला में रहना चाहते हैं। केरला Adrian Luna को होल्ड करने के लिए किसी भी एक्सट्रीम्स तक जाने के लिए रेडी है, तैयार है वो, और होना भी चाहिए। Adrian Luna केरला के one of the key players है, और अगर मान लो मुंबई इनका साइनिंग कंप्लीट कर लेते तो उनका मिडफील्ड बहुत बहुत डेडली बन जाएगा। वो क्यों बनेगा वो मैं नेक्स्ट न्यूज़ में आपको बता दूंगा। लेकिन Adrian Luna नो डाउट एक बहुत टॉप नॉच साइनिंग हो सकता है मुंबई के लिए, लेकिन ये साइनिंग कंप्लीट करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। लाइक ऑलमोस्ट आप समझ सकते हो नेक्स्ट इम्पॉसिबल है। लेकिन अगेन uh, uh, कुछ भी वो लोग चाहे तो पुल ऑफ कर सकते हैं मुंबई। सो देखते हैं कि क्या finally Adrian Luna Mumbai City FC में आएंगे या नहीं, या फिर वो कोई दूसरे प्लेयर्स के ऊपर टारगेट करेंगे। ये काफ़ी ज़्यादा देखने लायक चीज़ होगा। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं FC Goa के बारे में। तो सैडली गोवा के one of the star Indian players after so many years Goa छोड़ के जा चुके हैं। एंड वो प्लेयर है none other than Brandon Fernandes. तो Brandon Fernandes ये कंफर्म हो चुका है कि वो गोवा छोड़ के जा चुके हैं एंड उनका नया क्लब है Mumbai City FC. सो फिर से वो थोड़ा सा मैं समझ सकता हूँ कि यार गोवा के फैंस का वो चलेगा कि यार हाईजैक कर लिया प्लेयर को, बट आई थिंक सी उनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया था, कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन से बेटर ऑफर दिया है मुंबई ने। इट्स अ फेयर डील, तो ऑफकोर्स फेयर होता ही है हमेशा। एंड आई थिंक गोवा के लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ा लॉस है। ऑल्दो मेलो मार्कस रोका किस हिसाब से चीज़ों को सेटल डाउन करेंगे ये काफ़ी देखने लायक चीज़ बन जाएगा। और मेलो मार्कस रोका खुद रहेंगे भी या नहीं वो भी एक काफ़ी अप, अपने आप में एक देखने लायक बात है, क्योंकि वहाँ पर ऑलरेडी बातचीत चल रहा है केरला के साथ। लेकिन यहाँ पे ब्रैंडन का साइनिंग कंप्लीट करना मुंबई के लिए नेक्स्ट लेवल डील था और गोवा के लिए ये जो लॉस है, आप इस लॉस को कैसे रिकवर करोगे, कौन से प्लेयर को आप टारगेट करो, किसका साइनिंग आप कंप्लीट करोगे मिडफील्ड में ताकि आप ब्रैंडन जैसे इंडियन प्लेयर्स को रिप्लेस कर सको। आप रिप्लेस कर ही नहीं पाओगे ब्रैंडन जैसे प्लेयर को आ, इंडिया में। आपको कोई बहुत बड़ा साइनिंग कंप्लीट करना होगा, या तो सहाल जैसे प्लेयर्स चाहिए आपको, जो कि आपको पता है कि वो नेक्स्ट इम्पॉसिबल, आप सहाल का साइनिंग कंप्लीट कर नहीं पाओगे कभी, अपुया का साइनिंग आप कंप्लीट कर नहीं पाओगे। सो मिडफील्ड में गोवा का ये जो वॉइड लाइक बना है ये मेलो मार्कस का फुलफिल तो कर सकते हैं, वो नए प्लेयर्स बना सकते हैं, वो एक्सपर्ट है, लेकिन उसके लिए उनको भी रहना इंपॉर्टेंट है। सो, चीज़ें काफ़ी कॉम्प्लिकेट है गोवा के लिए आने वाले सीजन में स्पेशली, क्योंकि थोड़ा सा तो लाइक you know मुझे लगता है कहीं ना कहीं थोड़ा सा गलत डिसीजन हुआ है, उनको कोशिश करना चाहिए था ब्रैंडन को होल्ड करने का, शायद उन्होंने किया भी, लेकिन आई थिंक मुंबई का ऑफर ज़्यादा बेटर था, मतलब ऑफकोर्स उनका ऑफर ज़्यादा बेटर था। और आई थिंक गोवा अगर थोड़ा सा पुश करते तो शायद ब्रैंडन गोवा में रुक जाते, क्योंकि यार Brandon Fernandes FC Goa ये like like it's family kind of a thing तो हो जाता शायद, बट पता नहीं आ, आ, अंदर अंदर क्या बात हुआ है किसी को कुछ नहीं पता, it's a professional thing. So मैं ब्रैंडन को कोई यहाँ पे गलती दूंगा नहीं, क्योंकि यार उनको जहाँ पे बेटर ऑफर हुआ है, अपॉर्चुनिटीज दिखा है, वो वहाँ पे गए, सिंपल एज दैट. सो देखते कि ब्रैंडन का परफॉर्मेंस आने वाले सीजन में Mumbai City FC में कैसा रहता है। एंड ये जो गोवा का ये जो लॉस, इसको लेकर आपके क्या थॉट्स है, आपके ओपिनियन है, आप कमेंट करके मुझे जरूर बताना। नेक्स्ट लोग बात कर लेते हैं Bengaluru FC के बारे में। तो बैंगलोर ने एक नए फॉरवर्ड प्लेयर के ऊपर टारगेट दिखा है। ऑल्दो जॉर्ज पेरा डियाज को साइनिंग और ऑलरेडी कंप्लीट कर लिया है, लेकिन एक और लाइक फॉरेन फॉरवर्ड प्लेयर के ऊपर इंटरेस्ट दिखाया है और इनका नाम है Jese Rodriguez. Jese Rodriguez ने एक टाइम पर Real Madrid जैसे क्लब्स में खेला है, इतने हाई प्रोफाइल प्लेयर है और आई थिंक काफ़ी इंटरेस्टिंग बन जाएगा अगर इनका साइनिंग बेंगलोर कंप्लीट कर लेते हैं तो। अभी खैर बातचीत चल रहा है, 5.6 करोड़ मार्केट वैल्यू इनका, लेफ्ट विंग पोजीशन प्लेयर है, 31 इयर्स एज इनका और करेंटली तो फ्री एजेंट है, कोई क्लब में नहीं। इससे पहले ये ब्राज़ील के कोर्तिबा एफसी में थे, उससे पहले इन्होंने सैम्पडोरिया, यूनी लास पालामास, पीएसजी, स्पोर्टिंग सीपी, जैसे कि मैंने बोला Real Madrid Real Madrid के वैसे यूथ प्लेयर थे, तो प्लेयर तो नो डाउट बहुत ही हाई प्रोफाइल है, लेकिन अभी के लिए लाइक यू नो थोड़ा सा मुश्किल होगा। अगर हम लोग देख लें तो दो साल इन्होंने यूएफए चैंपियंस लीग जीता है, एक बार फीफा क्लब वर्ल्ड कप जीता है, स्पेनिश चैंपियन बन चुके हैं, यूएफए सुपर कप जीता है, स्पेनिश सुपर कप जीता है, फ्रेंच लीग कप जीता है इन्होंने, स्पेन का के अंडर नाइनटीन चैंपियन भी बन चुके हैं, फ्रेंच का सुपर कप भी इन्होंने जीता है। सो लाइक अचीवमेंट्स बहुत सारे हैं, लंबा लिस्ट है अचीवमेंट का। अब देखते हैं कि क्या ये फाइनली लाइक यू नो आते हैं या नहीं you know हमारे बेंगलोर एफसी में। नेक्स्ट चलो बात कर लेते हैं यूएफए चैंपियंस लीग के बारे में। तो चैंपियंस लीग में कल मैच था Real Madrid versus Bayern Munich, और उससे पहले यार बोरुसिया डॉर्टमुंड ने वैसे ये चीज़ तारीफ करना होगा कि बोरुसिया डॉर्टमुंड ने ऑलरेडी पीएसजी को हरा दिया है टू जीरो से, aggregate two zero, first leg one zero, second leg one zero. So दोनों लेग में डॉर्टमुंड ने पीएसजी को हरा के यार फाइनल में वो पहुंच गया ग्यारह साल बाद, तो उसके लिए डेफिनेटली ह्यूज रिस्पेक्ट। लेकिन कल बायर्न ये चीज़ सेम पुल ऑफ नहीं कर पाया। वैसे बायर्न कल जीत रहे थे, लेकिन फिर लास्ट में आके जोसेलू ने दो लगातार गोल करके मैच को जिता दिया Real Madrid के लिए, और Real Madrid एक और बार चैंपियंस लीग के फाइनल में पहुंच चुके हैं। चैंपियंस लीग का फाइनल और Real Madrid this is a deadly combination और एक like you know deadly you know team of course Real Madrid है, और यूएफा चैंपियंस लीग एक्सपर्ट माना जाता है, डोमिनेट करते हुए इस टूर्नामेंट को। इस साल लालिगा भी जीत चुके हैं ऑलरेडी, अब चैंपियंस लीग भी काफ़ी क्लोज है वो वहाँ पे बोरुसिया डॉर्टमुंड के लिए, तो खैर काफ़ी इंपॉर्टेंट इस साल उन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं जीता है। और अगर बोरुसिया डॉर्टमुंड इस साल जीत जाते हैं तो नो डाउट यार बहुत बड़ा बात होगा। अगर चैंपियंस लीग जीतना अपने आप में इतना ज़्यादा बड़ा एक इवेंट होता है वो, सो वो एक काफ़ी ज़्यादा देखने लायक चीज़ बन जाएगा। And very very congratulation to Real Madrid for reaching the finals once again. अब देखते हैं कि फाइनल में क्या होता है, Real Madrid versus Borussia Dortmund, interesting सा एक फाइनल होने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं Europa League के बारे में। तो Europa League में भी आज वैसे दोनों ही सेमीफाइनल आज ही हो जाएगा। आ, दूसरा जो सेमीफाइनल है, जो बड़ा सेमीफाइनल है, Bayer Leverkusen versus Roma. So इस साल एक्चुअली ऑल जर्मनी हो सकता है अगर वहाँ पे डॉर्टमुंड जीत जाते हैं तो। अगर कल बायर्न म्यूनिख जीत जाते हैं तो पक्का ऑल जर्मनी हो ही जाता, क्योंकि यहाँ पे बायर लेवरकुसन यार जिस फॉर्म में, जिस रिदम में यार खतरनाक रिदम है उनका। सो रोमा ऑलरेडी टू जीरो से हार रहे हैं एग्रीगेट में। सो रोमा को इस मैच में कमबैक करने के लिए थ्री टू से जीतना होगा। वैसे रोमा ने कमबैक किया इससे पहले, बड़े बड़े कमबैक्स किया है, बार्सिलोना जैसे क्लब्स के अगेंस्ट में कमबैक किया, तो वो भी पॉसिबल है, लेकिन मुश्किल होगा, थोड़ा सा मुश्किल होगा। अब देखते हैं कि यार इस मैच का performance like you know Bayer Leverkusen का परफॉर्मेंस कैसा रहता है, मैच का रिजल्ट क्या होता है, ये काफ़ी ज़्यादा देखना चाहिए होगा। लेकिन उम्मीद है कि बायर लेवरकुसन के फेवर में ही जाएगा रिजल्ट। सो गाइस, ये आज का वीडियो, आई होप आपको वीडियो पसंद है। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करना, share करना दोस्तों के बीच में, एंड अगर आप चैनल में नए हो चैनल को subscribe करना मत भूलना, एंड बेल आइकन दबाना ताकि मैं जब भी अपलोड करूँ तो।